हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपके Internship संबंधित डाउट्स को दूर करेंगे। काफ़ी स्टूडेंट्स मैसेज कर रहे थे कि हमारी फर्स्ट ईयर की एग्जाम हो चुकी है तो क्या अब हमारी सेकंड ईयर की क्लासेस शुरू होंगी? पर नहीं दोस्तों, आपकी क्लासेस शुरू नहीं होंगी। आपको सेकंड ईयर के लिए Internship SCHOOL का अलॉटमेंट होगा। कब से होगा उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों BSTC 1st year के जो कॉलेज अलॉटमेंट हुई है जिन स्टूडेंट्स को, उनको फर्स्ट ईयर के लिए कब Internship मिलेगी उसके बारे में भी बात करेंगे। तो हमेशा की तरह वीडियो को पूरा जरूर से देखना है। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं, देखिए Internship के लिए जो नोटिस आया था उसको आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। आपके सामने ये नोटिस दोस्तों दिसंबर में आया था। मैंने आपको एक वीडियो में भी इसके बारे में इन्फॉर्मेशन दे दी थी, पर काफ़ी लंबा टाइम हो चुका है तो आप उसके बारे में भूल चुके हैं। तो देखिए स्क्रीन पर आप नोटिस देख पा रहे हैं। इसमें जो फर्स्ट राउंड था उसमें दोस्तों बीएड को, बीएड सेकंड ईयर को, बीएड फर्स्ट ईयर इनको यहाँ पर दी गई है, जो कि दोस्तों नवंबर और दिसंबर में ये राउंड चला था। इसी के बीच में Deled को भी इसमें शामिल किया गया था, पर बाद में कुछ टेक्निकल एरर की वजह से और आपकी परीक्षाएं संपन्न नहीं हुई थी, तो उस वजह से दोस्तों वहां पर आपको यहाँ से हटा करके सेकेंड राउंड में शिफ्ट कर दिया था। तो आइए सेकेंड राउंड को यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखिए सेकंड राउंड में एक लाइन आपको यहाँ पर देखनी है कि Deled द्वितीय वर्ष के समस्त प्रशिक्षणार्थी, यहाँ पर आपको एक लाइन दिख रही है। तो सेकंड ईयर वालों को दोस्तों 1 से 7 फरवरी तक आपकी Internship की प्रोसेस चलने वाली है। Internship के लिए SCHOOL आपको फिल करनी है और इसके बाद में आपको 18 से 13 फरवरी तक आपको SCHOOL का अलॉटमेंट हो जाएगा। उसके बाद में 10 कार्य दिवस के भीतर आपको अपनी Internship SCHOOL ज्वाइन करनी होगी। जैसे मान लीजिए कि आपको आज अगर SCHOOL का अलॉटमेंट होता है तो आज से लेकर के 10 कार्य दिवस के भीतर, संडे अगर है तो उसको छोड़ देना है, 10 जो वर्किंग डे है उनके अंदर आपको SCHOOL में ज्वाइन करना होता है और ये यहाँ पर बताया गया है। और जिन स्टूडेंट्स को Deled फर्स्ट ईयर में कॉलेज अलॉटमेंट हुआ है, अभी उनकी जो फीस वगैरह की प्रोसेस चल रही है, कॉलेज में ज्वाइनिंग की प्रोसेस चल रही है, तो उनको दोस्तों यहाँ पर देखिए Deled और बीएड फर्स्ट ईयर को यहाँ पर 1 से 7 मार्च के भीतर आपकी ये प्रोसेस चलेगी और आपको जो SCHOOL का अलॉटमेंट होगा वो 8 से 13 मार्च के भीतर यहाँ पर होगा। ये दोस्तों अभी लेटेस्ट वाला शेड्यूल है, इसके बाद में अभी तक कुछ भी अपडेट नहीं आई है कि ये जो शेड्यूल है ये आपका चेंज होगा या नहीं होगा। तो आपका दोस्तों अभी आपको यही शेड्यूल मानना है। तो 1 फरवरी से आपकी ये प्रोसेस शुरू होगी और इसके बारे में इन्फॉर्मेशन हमें जनवरी लास्ट तक मिल जाएगी। जैसे इसके बारे में और अपडेट्स आएंगे तो मैं आपको चैनल पर शेयर कर दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना है, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ तो तुरंत आप तक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचे। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो में कुछ नई अपडेट्स के साथ। Thanks for watching this video.